दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको कुछ इस टाइप का लोगो एडिटिंग करना सिखाने वाले हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसको आप अपने लैपटॉप के वॉलपेपर पर भी लगा सकते हैं इस टाइप का लोगो, और चाहे आप कहीं पर भी वो आप बना सकते हैं, जो कि देखने में बहुत ही ज़्यादा बिल्कुल रियलिस्टिक लग रहा है। कोई भी आपसे ये नहीं कहेगा कि एडिटेड लोगो है, बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि रियल में जैसे किसी कंपनी का नाम है। तो यहाँ पर मैंने अपना नाम लिख रखा है और एक लोगो और बनाया था, ये और है, इसको भी मैं आपको रोटेट करके दिखा देता हूँ। तो आप इस टाइप का लोगो बना सकते हैं और इसके अंदर अलग-अलग डिजाइन का जिससे जैसा आप चाहे बना सकते हैं इसी तरीके से। तो आपको हर तरह के लोगो हमारे इस चैनल पर आपको मिल जाएंगे। अगर आपको कोई अदर लोगो चाहिए तो मुझे आप कमेंट में ज़रूर से बताना। पेड लोगो भी है, अगर आप कोई भी प्रोफेशनल बनाना चाहते हैं विजिटिंग कार्ड किसी टाइप का, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं बना दूंगा उस पर, ठीक है। इस तरह का लोगो एडिटिंग करने के लिए सबसे पहले क्या-क्या चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी वो वीडियो आपको देखना होगा। वीडियो आपको मैं कंप्लीट बता दूँ। यहाँ पर आपको Pixellab एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। दो Plp फाइल आपको मैं देने वाला हूँ, ठीक है। थ्री लाइन पे क्लिक करके ओपन Plp पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको Plp पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको डाउनलोड के फोल्डर में जाना है। मैं आपको दे दूंगा, दो Plp मिलेगी और एक आपको फुल प्रोजेक्ट मिलेगा। तो उन तीनों को डाउनलोड कर लेना है, तीनों प्रोजेक्ट को। बाकी वीडियो को जब तक आप नहीं देखेंगे तब तक आप इस तरह का लोगो नहीं बना पाएंगे। और प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट वीडियो को कंप्लीट देखना। यहाँ पर आपको डाउनलोड के फोल्डर से जहाँ पर भी आपकी Plp है ना, आपको इस तरह से फाइल मिलेगी, उस पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद ओपन एंड ऐड पे क्लिक करेंगे तो आपकी फाइल ऐड हो जाएगी। इस तरीके से आपको ऐड कर लेना है, ठीक है। ये मैं आपको एग्जाम्पल के लिए बता रहा था। उसके बाद यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपकी फाइल आ जाएगी। सबसे पहले आपको ये वाला प्रोजेक्ट ओपन करना है। यहाँ पर आपको क्या करना है, ये लोगो मिल जाएगा। अगर आप इस लोगो को चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं। मेरे पास ये मैंने ये वाला ऐड कर रखा है। इस पर अगर आप चेंज करना चाहें तो आप इस पर क्लिक करके इसको डिलीट करेंगे या फिर रीसेलेक्ट पे क्लिक करेंगे। अगर आपके पास कोई दूसरा लोगो है तो आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं, जो भी आपके हिसाब से आपको अच्छा लगता है। काफ़ी टाइप के लोगो है, मैं वैसे कोशिश करूँगा कि आपको अदर टाइप के लोगो भी दे दूँगा। जैसे ये वाला है तो ये इस तरीके से हम इसको ले लेते हैं, यहाँ पर हम इसे सेट कर देंगे। ओके, उसके बाद हम यहाँ पर थ्री लाइन के नीचे लेयर का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके लॉक लगा देंगे तो ये आगे पीछे नहीं होगा। नाम पर आप डबल टैप करेंगे, इसके अंदर आपको अपना नाम लिख लेना है, ठीक है। इसमें मैं फ़ॉन्ट नहीं दूंगा क्योंकि फाइल में आपको फ़ॉन्ट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ऑलरेडी सब कुछ ऐड मिलेगा। इसमें आप अपना नाम चेंज कर लेंगे, जैसे मैंने अभय एडिट लिख रखा है, या फिर आप अपना हिसाब से यहाँ पर मैंने कंपनी लिख रखा है तो इसको हटाकर आप जो भी डालना चाहे डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने अपनी ईमेल आईडी भी नीचे डाली थी, प्लस पे आप क्लिक करेंगे, टेक्स्ट पे जाएंगे, यहाँ पर इसको लेके आ जाएंगे। जो भी आपकी जीमेल आईडी है वो भी अगर आप डालना चाहें तो आप डाल सकते हैं, बाकी बाकी मैं नहीं बोलता, आपके हिसाब से अगर आप डालना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं। तो मैं इस तरीके से डाल चुका हूँ। उसके बाद ओके पे हम क्लिक कर देंगे, इसको हम लंबाई में खींच लेंगे और ए पर क्लिक करके साइड में स्क्रॉल करके कलर हम यहाँ पर ब्लैक लेंगे और इसमें आप कोई भी एक अच्छा सा फॉन्ट ले सकते हैं। उसके बाद शेयर पे क्लिक करना है, डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करना है, अल्ट्रा पे क्लिक करना है, सेव टू गैलरी पे क्लिक कर देना है। ठीक है, पहली तो ये आपको पीएलपी मिलेगी, दूसरी पीएलपी आपको मिलेगी ये वाली, ये वाली एडिट ओके पे क्लिक करेंगे ये वाली। तो अगर आप इसमें बैकग्राउंड लेंगे, मैं ब्लैक लेता हूँ पीछे, तो आपको इस तरह से दिखेगा ये। इसके अंदर आप क्या करेंगे, यहाँ पर आपका नाम, मेरा जो नाम है इसकी जगह आप अपना नाम डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पर स्टेटस मैंने लिख रखा है, इसके अंदर अगर आप कलर चेंज करना चाहते थे, आप सबसे पहले ये लॉक लगा हुआ है तो इसको आप अनलॉक करेंगे, एक हिंदी फ़ॉन्ट है और यहाँ पर इसके अंदर कोई भी आप कलर ऐड कर सकते हैं जो भी आपको पसंद है। ठीक है, ब्लैक भी रख सकते हैं, वाइट जो अच्छा लगता है वो आप रख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर इसे भी आप सेव कर लेंगे। तो ये सेव करने के बाद आपको क्या करना है, अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र को डायरेक्ट ही इस तरह की वेबसाइट ओपन हो जाएगी। यहाँ पर कैसे यूज़ करना है, अगर आप इसको लैपटॉप या कंप्यूटर में भी यूज़ करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं, सेम प्रोसेस रहेगा। यहाँ पर आप क्लोज वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको फाइल पे क्लिक करना है, ओपन पर क्लिक करना है, उसके बाद मीडिया पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर मैं एक आपको Psd file दे दूंगा, आप उसे डाउनलोड कर लेना, वो आपको डाउनलोड के फोल्डर में मिल जाएगी, आप उसको यहाँ पर डाउनलोड कर लीजिएगा। उसके बाद वो कौन सी फाइल मिलेगी, ये वाली आपको मिलेगी ऑफिस वाली सत्तर एम बी की, इस पर आपको जस्ट क्लिक करना है, ये फाइल आपकी यहाँ पर आ जाएगी। इस तरीके से ये आपको फाइल देखने को मिलेगी। ठीक है, आपको लोगों को सेव, अब आपको क्या करना है, इसको एडिट करने के लिए आपको लेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद स्मार्ट ऑब्जेक्ट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा ओपन एडिट का, इस पर आप क्लिक कर देंगे तो हमारा जो लोगो मैंने ऐड किया था Pixellab, वही लोगो हमारा यहाँ पर आ चुका है। ओके, आपको अपना लोगो ऐड करना होगा, इसके लिए आपको फाइल पर आप वापस क्लिक करेंगे ऊपर, उसके बाद ओपन एंड प्लेस पे क्लिक करेंगे। अब आपको नीचे मीडिया पे क्लिक करना है। यहाँ पर हमने जो पीएनजी लोगो सेव कर रखे थे, आप उनमें से कोई भी लोगो लेंगे, जैसे मैं ये वाला लोगो ले लेता हूँ। उसके बाद हम लोडिंग ले रहा है, ये लोगो हमारा यहाँ पर ऐड हो जाएगा, जो कि आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर इस लोगो को आप साइज को बढ़ाएंगे, इस वाले पॉइंट से साइज को बढ़ाएंगे, इस तरीके से सेट कर लीजिएगा। इस तरीके से हमारी साइज सेट हो चुकी है। ओके, साइज को इस तरीके से आपको सेट कर लेना है। इसके पीछे जो हमारा लोगो पहले से है इसको आपको हटाना होगा। यहाँ पर साइड में देखेंगे तो ये तीन लेयर है, लेयर वाला ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर लोगो आ जाएंगे, तो नीचे वाला लोगो है वो पहले से है और ऊपर वाला लोगो अभी का है। तो नीचे वाले लोगो को आप चाहे तो इस पर क्लिक करके इसको डिलीट भी कर सकते हैं, नहीं तो आप इसके सामने यहाँ पर जो आंख वाला ऑप्शन है इससे आप इसे बंद कर देंगे। वापस लेयर पे क्लिक करेंगे। अभी जो हमने लोगो ऐड किया वही है, पहले वाला हमें नहीं दिख रहा है। ठीक है, अब आपको वापस फाइल पे क्लिक करना है। यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिलेगा सेव स्मार्ट ऑब्जेक्ट का, इस पर आप क्लिक करेंगे। एक बार क्लिक करके आपको थोड़ा सा वेट करना है। यहाँ पर स्मार्ट ऑब्जेक्ट अपडेट लिखा हुआ आ गया है। अब कुछ भी नहीं करेंगे, आपका लोगो ऑटोमेटिकली थ्री डी में कन्वर्ट हो जाएगा। बस उसके लिए आपको दो बार यहाँ पर प्लेस करना है। यहाँ पर ये जो है, यहाँ पर दो बार क्लिक करके वेट करना है। फाइनली हमारा लोगो यहाँ पर देखिए देखिए थ्री डी में हो चुका है। बस इसी तरीके से आप अपना लोगो बना सकते हैं थ्री डी के अंदर। जितने भी डिज़ाइन है आपको सबसे पहले अपने फाइल में उसको सेव करके रखनी है। मतलब जिस तरह से हमने पीएनजी में सेव किया, उसके बाद आपका लोगो कंप्लीट है। बस इसको गैलरी में सेव करने के लिए फाइल पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर एक ऑप्शन है एक्सपोर्ट एस, इस पर क्लिक करेंगे। फॉर्मेट यहाँ पर जेपीजी सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद जेपीजी पर क्लिक करने के बाद इस क्वालिटी कम रहेगी, इसको 100% करेंगे। सेव पर आप क्लिक कर देंगे। उसके बाद डाउनलोड अगेन पे क्लिक करेंगे, आपका लोगो डाउनलोड हो जाएगा। आप इसको फुल करके देख सकते हैं। तो फाइनली हमारा लोगो इस तरीके से बन चुका है और फुल हाई क्वालिटी के अंदर आपका लोगो लग चुका है। इससे आप कहीं पर भी लगा सकते हैं, लैपटॉप के वॉलपेपर पर कहीं पर भी देखने में बहुत ही ज़्यादा बेस्ट लगता है। प्लीज़ रिक्वेस्ट करता हूँ कि वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर देना।